दोस्तों नमस्कार। आज संसद में लोकसभा कार्रवाई के दौरान प्रधानमंत्री मोदी जी का वक्तव्य आया और उसमें ट्रस्ट का गठन, राम मंदिर की ट्रस्ट के गठन की बात सामने आई है। उसके बाद में ये भी क्लियर हो गया है कि सड़सठ एकड़ जमीन राम मंदिर के लिए होगी और ट्रस्ट का गठन किया जाना है। जब ये बात सामने आई तो मेवाड़ में इस बात को लेकर के किस तरह से स्वागत किया जा रहा है, क्या भक्तों पर खुशी है। लेकिन जब हम इस बात को जानने के लिए यहाँ पहुंचे तो हमें एक और संयोग देखने को मिल रहा है। सवा बारह अरब राम नाम जो पुस्तिकाएं लिखी गई है वो भी आज ही के दिन पूरी हो रही है। तो ये मेवाड़ के साथ में एक और नया संयोग जुड़ा है। दिल्ली के दिल्ली की जो कार्रवाई रही है आज की, उसके साथ साथ में ये कार्रवाई भी, ये भी जो एक है स्टेप है वो जुड़ गया है। भक्तों पर किस तरह की खुशी है, अभी ये तस्वीरें सीधी हम आपको दिखाते हैं यहाँ महाकाल मंदिर से। तो आइए देखिए हमारे साथ में ये तस्वीरें। क्या खुशी है आप में?
हम बहुत ही प्रसन्न है कि जो प्रसंग आज वहाँ हुआ, लोकसभा में पारित हुआ ट्रस्ट के गठन के विषय में, तो हमें ये इतनी प्रसन्नता है कि हमने भी संकल्प लिया था आज से तीस वर्ष पूर्व कि हम प्रभु श्री राम के लिए कुछ करेंगे। तो हमने इन तीस वर्ष के अंदर हमारे अनेकों भक्तों ने सवा बारह अरब श्री राम के नाम की पुस्तिकाएं लिखी, उनका लेखन किया। वह पुस्तिकाएं हमारा ईश्वर प्रभु श्री राम से निवेदन है कि हमें इतनी शक्ति दे, उन पुस्तिकाओं लेकर हम अयोध्या में सब परिवार सब दलबल लेकर वहां पर पहुंचे और श्री के चरणों में उन पुस्तकों को अर्पण करें।
तो देखिए उन पुस्तिकाओं को राम मंदिर ले जाया जाएगा, वहाँ भगवान के चरणों में अर्पित किया जाएगा। हम और लोगों से बात करते हैं। सर, आप क्या कहना चाहेंगे, राम मंदिर तो अब बनना है और किस तरह की खुशी आप में है?
हमें बहुत ही खुशी है इसके लिए। और।
बहुत खुशी है ये कह रहे हैं। लेकिन देखिए हम बता दें कि आठ तारीख को दिल्ली में चुनाव होने हैं। इस दौरान इस तरह की कार्रवाई आती है तो ये तो एक राजनीतिक एंगल भी हो जाता है। लेकिन जब खुशी की बात होती है, भगवान के धर्म की बात होती है, भगवान के साथ में जुड़ाव भक्तों की बात होती है, तो उसमें खुशी साफ देखी जाती है। मैडम, आपका क्या कहना है?
राम मंदिर बन रहा है, मतलब बन गया है, तो हम जरूर दर्शन करने जाना चाहेंगे वहाँ और जाएंगे।
अभी बना नहीं है, कार्रवाई शुरू हो गई है, उसको किस तरह से बनाए जाने?
कार्रवाई शुरू हुई है, पर यूं है कि हम जब भी बनेगा जब दर्शन करने जाना चाहेंगे और जरूर जाएंगे।
जी तो देखिए दर्शन जरूर करेंगे। मैडम, आपका क्या कहना है? मेवाड़ भी एक धर्म का पूरा वास्ता रखता है और आज जब दिल्ली में राम मंदिर की बात होती है और मंदिर बनाए जाने के लिए ट्रस्ट गठन होता है, तो आपका क्या कहना है इस पर?
मेरा कहना है कि मोदी जी को राम भगवान इतनी आशीर्वाद अच्छी दे जो बहुत अच्छा कर रहे हैं और अच्छा किया है, और राम मंदिर बहुत अच्छा होना बनना चाहिए और हम लोग भी जाएंगे दर्शन करने, हम लोग बहुत खुश हुए।
जी आप बताएं, ये बात सुनकर के कैसा लग रहा है? टीवी पे भी इस तरह की बात देखी तो
बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। राम मंदिर बनना चाहिए।
बहुत खुशी है हम लोग।
किस तरह का सपना था आपका और किस तरह की कभी देखी होगी कि राम मंदिर बनेगा तो दर्शन करने जाएंगे, ऐसा कभी सोचा?
सोचे थे राम मंदिर बनेंगे तो दर्शन करने जाएंगे।
तो देखिए, ये तो भक्तों की बात थी, लेकिन हम सवा बारह अरब जो राम नाम लिखा गया था, जो पुस्तिकाएं लिखी गई, उसी को हम बात करते हैं। इस पर हम महेश जी से, महेश जी, ये किस तरह से क्रम चला और कैसे इसको पूरा किया गया?
उससे हमारे क्या हुआ, जो हमने एक बैठे बैठे चार व्यक्तियों ने ये चर्चा की कि राम मंदिर के विषय में हमें कुछ करना चाहिए, हम क्या सहयोग कर सकते हैं। तो तन मन धन से कोई सहयोग करो, तो सहयोग में हमारे ये था कि हम लेखन से सहयोग करेंगे, श्री राम का नाम लिखकर सहयोग करेंगे। तो एक से दो, दो से चार, चार से दस, आज की तारीख में हमारे हजारों भक्त हैं, वो पुस्तक ले जाते हैं और लेखन करते हैं। दूसरा मेरा आपसे ये कहना है कि वो जो सवा बारह अरब हमारे राम नाम लिखे हुए पुस्तिका हैं, उन पुस्तिकाओं को महाकालेश्वर मंदिर उदयपुर महाराणा प्रताप की वीर भूमि के अंदर उनको सबको मंदिर परिसर में दिनांक पंद्रह फरवरी को एग्जीबिशन के लिए, प्रदर्शनी के लिए रखेंगे, जो शिवरात्रि तक इक्कीस फरवरी तक वो रहेगा दर्शनार्थियों के लिए, और लाखों भक्तों को दर्शन करने का उसका हम पूर्ण पूर्ण रूपेण आनंद देंगे।
तो बिल्कुल, ये हाथ में मिठाई थी क्या इसी बात की आज?
ये जरूर खिलाएंगे।
तो मिठाई खिलाइए ना फिर, इस मौके पर आप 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 लोगों को खिलाइए।
जरूर जरूर खिलाएंगे। लीजिए, आप भी लीजिए,
अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल,
सबसे पहले आप सबसे पहले आप।
आप भी लीजिए, लीजिए, आप भी लीजिए,
धन्यवाद।
जय हो
लीजिए, आप भी लीजिए, सभी को खिलाएंगे।
श्री रामचंद्र भगवान की जय हो।
लीजिए, नंद की जय।
आज के आनंद की जय हो।
लीजिए भाई साहब, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।
तो देखिए, अब मिठाई का बंटने का दौर है वो भी जारी हो चुका है। सर, किस तरह का उद्घोष है, किस तरह से भगवान का राम नाम, किस तरह से, क्या आज
जय श्री राम।
हाँ साहब, हमें
इस मौके पर आप तो सीधा भगवान राम का अभी भजन कर रहे थे थोड़ी देर पहले हमने देखा, तो कैसे?
श्री राम जय राम जय जय राम, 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 श्री राम जय राम जय जय राम।
तो देखिए, ये हमने हमारी इस स्टोरी में बताने की कोशिश की। उधर राम मंदिर की ट्रस्ट का गठन की बात आई है और यहाँ आज मेवाड़ में सवा बारह राम नाम पुस्तिकाएं जो लिखी जा रही थी वो पूरी हुई है। ये एक सहयोग रहा है मेवाड़ का भी। और दिल्ली में जिस तरह की कार्रवाई आज लोकसभा में हमने देखी है उसके बाद में ये भक्तों में खुशी साफ देखी जा रही है। हमने हमारी इस स्टोरी के मार्फत आपको दिखाने की कोशिश की और मेवाड़ में जो पुस्तिकाएं लिखी गई है उन पुस्तिकाओं को लेकर के यहाँ से भक्त राम मंदिर दर्शन करने जाएंगे और भगवान राम के चरणों में अर्पित करेंगे। ये इनका सौभाग्य होगा, ऐसा इनका कहना है। हमने स्टोरी में ये बताने की कोशिश की। आप चैनल देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना न भूलें। धन्यवाद।
जय श्री राम।